हैप्टी देस हेरा आप सभी लोगों को तो आज वीडियो अपनी फेस दिखाते हुए स्टार्ट करता हूँ और अपनी गाड़ी की चावी उठाके दुकान की तरफ निकल जाता हूँ आज इस रोड पे काफी भीड होने वाली है आप लाश्ट में देखिएगा यहाँ सभी स्री राम भक्त एक जगा जमा होने वाले है और जो यह आप ग्राउंड देख रहे हो इसे मैं अंदर से दिखाता हूँ यहाँ पूरी इतनी बड़ी ग्राउंड है यहाँ पास कुजु दिरवाद पैर रखने की जगा नहीं होगी इतनी ज़्यादा भीड होने वाली है उसके एद मैं अपनी गाड़ी उठा के चला जाता हूँ दुकान और यह एक ग्राउंड है जहाँ राउंड, मेगनाद, कुमकरन तीनों के पूतले बनाए गया है और यहाँ भी इतनी ज़्यादा क्राउड होने वाली है आप लाउंड में देखिएगा पूरी ग्राउंड फूल हो जागी पैर रखने की बिल्कुल भी जगा नहीं होगी यहाँ अंदर आना बहुत मुस्किल बाहर निकलना आपको लाउंड में दिखाता हूँ यह राउंड कंपलीट नहीं है बागी कुम करन मेंगना तो कंपलीट हो गया है अब देखते हैं राद तक उसके बाद हम बाहर निकल जाते हैं आने का आद हमें पता चलता है कि हमें जब तक यह इंजन कंपलीट नहीं करेंगे हमें छुट्टी नहीं मिलेगी और यह रेली स्टार्ट हो गए यह सभी कोई उस ग्राउंड में जाके जमा होने वाले हैं भी मुझे बाइक की पार्ट्स लेने के लिए भेज देते हैं मैं भी फटा फट गाड़ी उठा के चला जाता हूं क्योंकि मुझे तो यह क्राउड देखना था यहां के लोगों को देखना था वा इस टार्टिंग में यह ग्राउंड दिखाया था जो एदम फूल हो जाएंगे अभी अंदर जाके दिखाते हैं कितना क्राउड है यह हमारी राम मंदिर की छोटी सी मॉडल तैयार है कुछ इस तरह से हमारा राम मंदिर बहनेगा यह सब देखने का मुझे दुकान जाने का बिल्कुल भी बन नहीं था बट क्या करें जाना पड़ेगा कि अँड़ेगा झालो हमारे बन दीमा झाल झाल और यह सब देखने को आद मुझे याद आता है कि मैं तो बाइक की पार्ट से लेने आया हूँ फिर फटा फट अपनी गाड़ी उठा के याँ से भगता हूँ और दुकान पहुचते ही मुझे यह देखने को मिलता है उसके अद मेरा भी मन होता है जाने का बट क्या करें हम अपने काम से फुरसेत ही नहीं है और मैं अलग जाता हूँ अपने काम पे फाइनली काम से छुटी हो गई है और मैं फटा फट चल जाता हूँ घर तेयार होने और रास्ते में मुझे यह सब दिखता है तो मैं सूट कर लेता हूँ और फिर मैं घर आ जाता हूँ यह जूते धोये थे आज रेली में जाने के लिए बट मैं बहुत ही लेट हो गया हूँ तो नहीं जा पाऊंगा तैयार होके मैं आ गया अब जाऊंगा रावर देखने अपने दोस्त को फोन करता हूँ उसके पास बुलिट है मैं उसके साथ बुलिट में जाऊंगा अच पहली बार यह मेरा दोस्त फिर दोस्त बोला मुझे भी तियार होनी है और फिर मैं उसके साथ चला जाता हूँ उसके घर वो भी त्यार हो गया और फिर हम निकल लिए रास्ते में मेरे फैमिली के लोग मिल जाते हैं ये भी जा रहे हैं इन्हें पता नहीं है कि मैं इनके वीडियो बना रहा हूँ पूरे रास्ते में बहुत ही ज़्यादा भीड़ था और बहुत ही ज़्यादा जाम था और ये तो कुछ भी नहीं, मेन तो उस ग्राउंड में जाने के बाद पता चलेगा मैं अपने बुलेट रखने के लिए जगा नहीं मिल रहे थे तो हम चाय पीने के बहाँ ने बुलेट की पार्किंग खोज लिए उसके बाद ये क्राउड देखो, ये तो मुझे सूट करते नहीं बन रहा था तो मैं फटा फट एक पिलर के उपर चड़ गया और ये मैं हूँ और ये मेरे फैंस इतने सारे यहां पर कुमकरन को तीर लग जाती है और यहां पर हमें छोटी सी जाकी देखने को मिलती है मेरे पीछे आप क्राउड देखी सकते हैं कितनी ज़्यादा भेड़ है यहां इसे निकलते हुए हम अपने घर की और चल जाते हैं और मेरा दोस्त बोलता है उसे स्नौकर खेलना है जो कि मुझे तो खेलना आता नहीं है फिर भी ट्राइ कर रहे हैं यह सब के बाद मैं बहुत ही जादा ठक जाता हूँ और घर आता हूँ घर आते ही मुझे कब नीन लग जाती है मुझे पता ही नहीं चलता जाते ही मुझे पता हूँ